हेलो फ्रेंड्स, जावा प्रोग्रामिंग के वीडियो लेक्चर की सीरीज़ पर आज हमारा लेक्चर नंबर 42 है और आज के लेक्चर पर हमें फ्लोट डेटा टाइप के बारे में क्या करना था, डिस्कस करना था कि यदि हम printf मेथड के साथ उसका आउटपुट डिस्प्ले करवाएंगे तो कैसा और क्यों और कब आकर डिस्प्ले होगा। तो आपने यहाँ पर लिखा z equal to ten is divide by three और आपने यहाँ पर परसेंटाइल f लिखा और यहाँ पर क्या लिखा, परसेंटाइल पॉइंट थ्री एफ। तो यदि आपने इस प्रोग्राम को कंपाइल और रन कर कर देखा होगा तो इसका आउटपुट यहाँ पर कुछ ये आकर क्या हो रहा है, डिस्प्ले हो रहा है। तो यहाँ पर आपने लिखा पॉइंट थ्री, तो इसका मतलब क्या होता है कि डेसिमल में मतलब पॉइंट के बाद तक थ्री पॉइंट तक क्या करना है, उसको एक्यूरेसी प्रोवाइड करना है, इसीलिए उसने क्या करा यहाँ पर थ्री जीरो डिस्प्ले करवाया। लेकिन अब समझना ये है यहाँ पर कि यहाँ पर ज़ीरो आकर क्यों डिस्प्ले हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर हो सकता है थ्री पॉइंट थ्री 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 आकर भी डिस्प्ले हो जाना चाहिए था, लेकिन हमने कुछ लेक्चर पहले आपको एक रूल बताया था कि जब भी दो इंटीजर वैल्यू का क्या होता है, ऑपरेशन परफॉर्म होता है डिवीजन, तो आउटपुट हमेशा क्या आता है वहां पर, इंटीजर ही आउटपुट आकर क्या होता है, डिस्प्ले होता है। तो ऐसे ही टेन किस टाइप का इंटीजर टाइप का है और थ्री किस टाइप का इंटीजर टाइप का है, तो आपने जब दोनों का डिवीजन हुआ तो यहाँ पर कितना आएगा थ्री, और इसी कारण आउटपुट कितना आकर डिस्प्ले हुआ three point zero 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 zero, क्योंकि परसेंटाइल एफ बाय डिफॉल्ट क्या करता है, डेसिमल के सिक्स पॉइंट तक एक्यूरेसी प्रोवाइड करता है, इसीलिए यहाँ पर सिक्स जीरो आकर डिस्प्ले हो रहे हैं। अच्छा, लेकिन यदि आपने यहाँ पर मेथड यूज करा होता प्रिंट एल एन, तो इस कंडीशन में आपने जब z को डिस्प्ले करवाया तो z का आउटपुट क्या आकर डिस्प्ले होना चाहिए, आ, थ्री पॉइंट सिक्स टाइम ज़ीरो या फिर ओनली थ्री पॉइंट ज़ीरो आउटपुट आकर डिस्प्ले होगा। तो हमने ये भी लास्ट लेक्चर में देखा हुआ है कि इस कंडीशन में ओनली क्या आकर डिस्प्ले होगा, थ्री पॉइंट ज़ीरो। लेकिन यदि आपने फॉर्मेट स्पेसिफायर का यूज़ करा है तो डेसिमल के सिक्स पॉइंट तक क्या देगा, एक्यूरेसी प्रोवाइड करने वाला है बाय डिफॉल्ट। और यदि आपने लगा दिया यहाँ पर पॉइंट, तो जितने पॉइंट के बाद आपने डिजिट दी है उतनी डिजिट तक क्या करेगा, ये एक्यूरेसी तक आउटपुट डिस्प्ले करवाने वाला है। लेकिन यदि आपने यहाँ पर लिखा float x equal to ten और यदि आपने लिखा कि आ, चलो ठीक है float x equal to ten, अब आपने क्या करा, x को यहाँ पर पुट कर दिया, तो अब क्या होगा, three point three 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 output आकर यहाँ पर डिस्प्ले होने वाला है, क्योंकि हमने आपको बताया था जब भी फ्लोट और इंट का क्या होता है, डिवीजन होता है, तो आउटपुट हमेशा किस में आता है, फ्लोट पर ही आकर डिस्प्ले होता है। तो अभी आपने इस प्रोग्राम को आ, नाइन्टी थ्री नंबर के एग्जाम्पल को क्या करा, कंपाइल करा और रन करा, तो अब आउटपुट कितना आकर डिस्प्ले हो गया यहाँ पर थ्री पॉइंट थ्री थ्री। तो अब बाय डिफॉल्ट प्रिंट एल क्या करेगी, सेवन डिजिट तक, फॉर्मेट स्पेसिफायर सिक्स तक, लेकिन आपने यहाँ पर पॉइंट के बाद थ्री लगाया इसलिए उसने क्या करा थ्री तक। यदि आप यहाँ पर लगा देते हो टू, तो ये क्या करेगा, टू तक ही एक्यूरेसी को प्रोवाइड करने वाला है। आप कंपाइल और रन करके इस प्रोग्राम को क्या कर सकते हो, चेक कर सकते हो, ठीक है। यदि आपने यहाँ पर लिख दिया सेवन, तो वो क्या करेगा, सेवन डेसिमल के बाद सेवन डिजिट तक क्या करेगा, एक्यूरेसी को प्रोवाइड करने वाला है कंपाइल और रन करने के बाद। दिख रहा है आपको ये आउटपुट, ठीक है। ये तो रहा फ्लोट डेटा टाइप की वर्किंग। लेकिन यदि आपने आ, चलो हम सबसे पहले इसे 94 नंबर से क्या करते हैं, सेव करते हैं। तो 93 नंबर के प्रोग्राम को क्या करा आपने, 94 नंबर से सेव करा और यदि आपने लिखा यहाँ पर integer type x equal to ten, ठीक है। और सपोज आपने क्या करा कि यहाँ पर एक काम करते हैं, सारा कोई जो काम का नहीं है उसको हटा देते हैं, आ, इससे भी हटा देते हैं, ठीक है। अब हमने क्या करा कि इंटीजर को डिस्प्ले करवाने के लिए परसेंटाइल डी का यूज़ करते हैं, ये तो सभी को पता है। और यहाँ x है तो आपने क्या करा, x को डिस्प्ले करवाया, ठीक है। तो ठीक है, यहाँ पर x जाकर क्या हो गया, ये डिस्प्ले हो गया। और प्रोग्राम नंबर 94 को यदि आप कंपाइल और रन करते हो तो यहाँ पर देखो आउटपुट आकर इसने 10 का 10 ही डिस्प्ले करवा दिया, ठीक है। लेकिन अब समझना ध्यान से, यदि आपने लिखा यहाँ पर सपोज 3, ठीक है, तो इस कंडीशन में यहाँ पर प्रोग्राम में क्या चेंज होगा और क्या आकर आउटपुट डिस्प्ले होना चाहिए, ये चीज़ आपको क्या करना है, चेक करना है। और इसी प्रोग्राम के साथ हम क्या करेंगे, नेक्स्ट लेक्चर को कंटिन्यू करने वाले हैं। तब तक के लिए ओके बाय।